बड़ी खबर इस वक्त की सीम नायब सेनी ने कॉंग्रेस पर निशाना साधा है ये बड़ी खबर हम आपको पता रखें है कॉंग्रेस की लिस्ट पर सीम का ये तंज कॉंग्रेस उमें द्वारों की लिस्ट में देरी पर नायब सेनी ने बड़ा बयान दिया है जिसमें उनने कहा कि कॉंग्रेस में टिक्टो का फैसला नहीं हो पा रहा है पी एम प्रधान मंत्री बीजेपी की लोग प्रियता से कॉंग्रेस में भै है तो यहाँ पर निशाना साते हुए नज़राय सीम नायब सेनी और उनने कहा कि कॉंगर्स में टिक्टों का फैसला नहीं हो पा रहा है और इसके अलावा जो देवी से लिस्ट आने को लेकर भी उन्रों ने बयान दिया है इंडिया 400 से जादा सीटे जीतेगा ये सीम नायब सेनी दावा करते हुए नज़राय आए आज देखिए वो मन्थन कर रहे हैं क्योंकि नरेंदर मोदीजी का जो तो वक्त का कारेकाल रहा है हमने देखा है कि जब 2014 में नरेंदर मोदीजी चुनाव लड़े थे देश ने 282 सीटे दी 2019 के चुनाव में ये बढ़ करके 330 सीटे दी अब देश ने ये तैक हिया है कि हम 400 पार सीटे देंगे तो कहीं न कहीं कॉंगरेस के अंदर इस बात को लेकर के भय है कि हम किश को उतारें किश को नहीं उतारें कोई उतरने के लिए त्यार नहीं है और कहीं न कहीं किशी को दबाव दे करके उसको मैदान में उतारने की कोशिस इनके द्वारा की जा रही है और मन्थन चल रहा है इनका